एक सुरह फातिया तीन दफा सुरह तवाहीद बढ़कर तमाम ओमनी मुवमनात महरुमीन तमाम उल्मात माम शौहदाव महरुमीन यह नो महरुमीन पुस्तात सही सिप्ट जाफ़र शहीदार बसाइनी की रूपकर सुर्ण अल्लार। इमामे दमाना की सलामती के लिए एक दफ़ा सलावाद देश्ट। हसबना ल्ल्हु वनिम वकील निम अल्मुला वनिम नशीर आओज ब ल्ल्ही विन श्यत्वान इर्रजीम बिस्मिल्लह इर्रह्मान इर्रहीम अल्हम्दू लिल्लाह ल्दी उमिनु फाइफीन वयनज्जिस अलिहीन वयदाु अलमुस्टबिरीन वयुलिक मुलूकं वयस्ताखलफ आफरीन वाल सलात वाला वाला रसुले थालें मेंवों परब बल मश्रिखेन वाल मखरिबें जद लसनि वाल हुसेन नभी ना सेदेना अब अब लकासम मुहम्माद अर्वान। आपकाई भौलि अम्हा बादों फक्त। खुदा उन्दे मुटाल की बारगाव में शुकर गुदार हैं कि परवदिगार ने एक और माह मुबारक का दिन हमें अता परमाया रोजा रखने की अबादत की तौफीक अता परमाया जैसे कि आपकी खिद्मत में पहले भी मैंने अर्ज किया कि ये महीना रहमतों मगफरतों का महीना है और खुदा की तरफ से जो है वो बेशमार करामते इस महीने में नाजल हो रही है इस महीने में परवदिगार ने अपनी बहतरीन किताब को उतारा वो किताब के जो जिसको जो मलाइका लेकर आए वो मलाइका स्यदुल मलाइका बन गे अज़र जिबराईल इस किताब को लेकर आए पैगाम को लेकर आए खुदा ने उनके दरजे को कहा पहुँचा दिया जिस नभी पर ये कुरान उतरा खुदा ने उसे स्यदल अंबिया करार दे दिया जिस उम्मत पर ये कुरान नाजल हुआ उसे अफजल अम्मत करार दिया जिस महीने में ये कुरान आया उसे परवदिगार ने बहतरीन महीना करार दिया और जिस रात को ये कुरान नाजल हुआ तो से लिलतल düşünक्रादर करार दीब है अब अगर हम चाहें तो बेस्कुरान को अपने वुजूद पे भी नाजल करें parcemb intent अपयूर में भी दुने नाजल करें लिए लिए- भी हमारे अपने अपर है कि अपने उपर हैं जाहिर है कुरान कलाम इलाही है और कलाम इलाही जो है वो इतना आसान नहीं है लेकिन अगर इनसान अपने आपको अमादा करे रेडी करे जैसा के आपने सुनी भी होगी कि इसलाम रिसर्च कि इनसान का जो बदन है वो 75 पॉरशन्ट जहें वो पानी है लिक्विड है और एक जैपनीज जिसने रिसरच की थी कि पानी को अपने सामने रखा और उसने मुख्तलिफ अलफाज वर्ड्स जो हैं वो उस पानी के सामने कहे تو इस पानी के मॉलیکول्स में तब्दिली आना शुच्रू हुगी फिर उसने पानी सामने रखा और लोगों को फून किया हुआ के इस पानी को जहन में रखो और अच्छे अलफ़ाज बो तो पानी के मॉलیکول्स अच्छे होना शुरू हो गए और बुरे अलफाज बो तो पानी की मॉलेक्यूल बुरे होना शुरू हो गया तो उसने बारा जो रिसर्च की उसने देखा कि पानी की मॉलेक्यूल सबसे बेतर कब हो सकते है तो उसे जो अलफाज मिले उसने का कि जब कुरान की तिलावत होती है तो सबसे बेतरीन पानी की मॉलेक्यूल अपनी शेकल में आते है और इनसान का बदन 75% पानी है अगर इनसान खुद जब कुरान की तिलावत सुने पढ़े तो उसके अपने बदन की मॉलेक्यूल बेस्ट हालत में आ जाते है तो यह बहराल महीना हमें यह अपरिजूनिटी दे रहा है कि बहराल हम पुरान सुने पुरान पढ़े यह जाने मौतरम असल मकसद सवाब कमाना नहीं है असल मकसद इनसान बनना है आयत अल्ला हुसैन तहरानी के पास तालिब इल्म शागिर्द आया कि कहा मुझे इस महीने में कोई नसियत कीजिए तो उन्होंने कहा कि जाओ इनसान बन जाओ यानि हम बाद वकात कहते हैं कि शायद कुछ वजीफा मिल दाएगा नहीं इनसान बन जाओ वो इनसान बनना आसान नहीं है इनसान बनना ही सबसे मुश्किल का और इसी इनसान बनने के लिए तो परवदिगार ने एक लाग चौबिस हजार अंबिया को बेज़ा कि जाएं और वो इनसानियत की तालीम दे लिए मगर खुदा इनसान से महबबत करता है जाने मौत हम बास अगात अपनी दुनिया के अंदर चीजों में इतने मगन हो जाते हैं भूल जाते हैं खुदाना खासता कभी कभी खुदा की बारगाह में इनसान शिक्वा भी कर बैठता है कि ये परवदिगार ये क्यों नहीं दिया ऐसा क्यों हो गया जबके खुदा अपने बंदे से महबत करता है खुदा पुरान की आयात है भरहाल औरफा इस आयत को भरहाल आयत तो तुलानी है जिसमें अरुदिगार कह रहा है कि अगर तुमने अमल नहीं किया तो मैं बहुत जल दे कैसी कौम पैदा करूंगा जो युहिबू हुम क्या करेंगे यानि जो जिससे खुदा भी महबत करेगा वा युहिबू नहू और खुदा भी उनसे महबत करेगा और वो भी खुदा से महबत करेंगे और रफा इस इससे को अलग से लेते हैं वो कहते हैं कि यह इससा जो है कि उससे महबत की जाए यानि वो भी महबत करें यानि दोनों तरफ आए यानि वो भी महबत कर रहा है तब तुम भी महबत उससे कर रहे हो या तुम उससे महबत कर रहे हो तो वो भी तुम से महबत कर रहा है और हो ही नहीं सकता कि अगर वो महबत ना करे और हम उससे हम यह से असान ही कि इसान अपने खालग से महबबद करे शुक्स आया इमाम रजा लए सालाम की खिद्मत में आया कहा मौला क्या आप मुझसे महबद करते हैं तो इमाम ने कहा कि अपने कल्ब से पूछो कहा मौला क्या मतलब कहा अगर तुम्हारे दिल मेरे लिए महबद है तो मैं भी तुमसे महबद करता है यानि अगर हम अगर हम देखना चाहें कि खुदा हमसे महबद करता है खुब हमारे दिल में खुदा से महबद कितनी है हम खुदा से महबद कितनी करते हैं और असल महबद ही सिर्फ खुदा के लिए बाकी कोई भी चीज जो है वो असल मुखबत नहीं है अब आप बोलेंगे खुब लो इनसान माँ बाप से मुखबत करता है इनसान बाराल अपनी ओलाद से मुखबत करता है सारी खुब यह सारी मुखबते इसलिए हैं क्योंकि असल मुखबत अपने चीजों से अपने अतराफ से मुपब इसलिए करते हैं कि खुदा ने इनको आपके लिए खल्क किया है निमत है तो ये मुपबत भी आपकी खुदाही की तरफ जाती है सहीफ सज्जादिया की जो पहली दौा है जिसमें इमाम सज्जाद आले सलातु सलाम अमाम जो है जब खुदा की हम्दु सना कर रहे हैं तो क्या कहते है हम्दु सना उसकी के जो सबसे अवल है यानि उससे पहले कोई है ही नहीं और ऐसा आाकिर के जिसके बाद कोई भी आके नहीं यादी सारी तो सना तेरे लिए है परवदिकार। कि वो मुश्किल में रहे ये खुद हमने अपने आप को तकलीफ में डाला वैज़ाने मौतरम जब कि खुदा ने हमें खल्क ऐसा किया है बनाया ऐसा है कि हम उसकी मौबबत की तरफ बढ़े आप खुद देखें कि जो मां होती है मां के दिल में ऑलाद की कितनी मौबत है हज़र्द मुसा लएस सालाम ने देखा कि एक मां अपने बच्चे को अपने बगल से लिए अपने अंदर उठाए पहाड पर चड़ रही है तो कहा हज़र्द मुसा ने परवदिगार वो जो तेरी रहमत है इस मां के दिल में अपनी ओलाद की उसको चीन ले उसको चीन लिया खुदा ने उसको खतम कर दिया मां ने बच्चे को फेका और चली गई चली गई अज़र्द मुसा ने कहा परवदिगार इसके अंदर उस मौबत उस रहमत को वापिस भेज दे जैसी वापिस भेजा मां दोड़ती वी आई और उसने अपने बच्चे को उठाया वो कि ये असली जो रहमत मां के अंदर भी है ये किसकी वज़ा से है खुदा की वज़ा से है अगर खुदा इस रहमत को इस मौबत को मां के अंदर करार न दे तो मां अपने बच्चे को तो अपने हमल में भी न रखे नौ महीं न वो किस तरह इसको पालती है किस तरह ये सारी रहमतें जो आप देख रहे हैं ये सब मौबत ने किसकी वज़ा से है खुदा की वज़ा से है अगर ये खुदा हमारे अंदर से इस मौबत को खतम कर दे तो हमें एक दूसरे को भी देखना बसंदी करें ये जो बहराल हमें एक दूसरे से मौबत करते है जाए बहराल इनसान किसी न किसी निस्पत से जुडावा है माजब से जुडावा है अकीदे से जुडावा है जबान से जड़ावा है और सबसे बढ़कर इनसानियत से जड़ावा है इसलिए कहते हैं कि असल मजभ इनसानियत है यह नहीं इनसान होना है मसले आप नमाज पढ़ें रोजे रखें सारे काम करें मगर आपकी किरदार में इनसानियत ना पाई जाए आप अपने काम में जहां पर बिजनिस करते हूं या कारोबार करते हूं वाप जूर बोलते हूं दोगा देते हूं लोगों को आप बाहर बहुत अच्छे हैंम आप आप घर में जायें और आपका घर में किर्दार अच्छा ना होँ तो आप आपकी ये इस बादत आपको इंसान नहीं बना लिए आपकी इवादत हो सकता है आपके माते पे निशान ले आए मगर ये निशान दिल पर ताख भी बन सकता है अगर आपका किर्दार अच्छा ना हो बहुत बड़े सहाबी हैं और इतने अच्छे सहाबी हैं कि रसूल खुद जनाजा उठा रहे हैं और कभी दाएं तरफ कभी बाएं तरफ बात में असाब ने पूछ रहे हैं कि आप क्या कर रहे थे कभी इदर से जनाजा उठाते थे तो कहा जहां जहां मलाइका जनाजा उठाते थे मैं वहीं से उठाता था यानि इतना बैसा जनाज़ा और रसूल खुदा खुद दफना रहे है उन सावी की वालदा ने कहा कि इतना खुशकिस्मत है मेरा बेटा रसूल खुदा ने क्या फर्माया जल्दी मत करो मैं कबर में आजाब दे रहा है अल्लाह वाकबर मालाइका जनाज़े में हैं रसूल खुदा दफना रहे हैं और कबर में आजाब कहां यह शक्त अपने घर में बत का लाम था उन्चान बाहर बहुत अच्छा है बाहर बच्चे बहुत अच्छे हैं माशाबला इंशालला कि गर में भी अच्छी होगए लेकिन अभी बाहर मौलाना का आज चूम रहे हैं घर में माबाफ बात ही नहीं सुन रहे हैं क्या करेंगे आप आप भी बहुत अच्छे हैं मैं भी बहुत अच्छा हूँ मैं आपको दुरा नहीं कह सकता अपने आपको तो कह सकता हूँ हो, मैं बहुत अच्छा हूँ, माशा अल्हा, लाम्दलिल्ल्ह, जजाता ल्ल्ह, ल्तमासे द्वा, गर में कैसा हूँ, यह तो गर वाली जानती है, गर में इंसान कैसा होता है, वो जजाने मौतरम, खुब किरदार, अपनी तनहाई और खल्वत में पता चलता है, माशरे में तो हमें एक दूसरे से पियर प्रेशर ही अंदर हैं, कोई देख लेगा, कोई सुन लेगा, लेकिन तनहाई में तो कोई भी नहीं देख रहा, असल किरदार, असल करेक्टर, तनह ही में इनसान के निकलता है, कि वो कैसा है, इसलिए ये जो खुदा ने महबबत को करार दिया है, और खुदा कहता है, कि मैंने तुमें महबबत ही के लिए खल्व किया है, यनि खुदा ने हमें खल्की ऐसे किया है, कि हम उसकी महबबत की तरफ जाएं, और जब इनसान महब की तरफ बढ़ता है तो आप यकीन करें मौभत जो है वो इनसान को किछेशती है इनसान को महबत क्यूं करने की तरफ मोटिवेट करती है अगर इनसान को महबत नहीं हो इनसान बहुत सारे काम देंके महबत में को ब्यादा प्ता होता है महबत में क código बखल भी वैसे पैना विए जो शाडिघ वे ने भ default गार वाल से तो करते ही है kanssa आगर एक्वार मोभँत किदेन Noel झाया किने से तो गार्वालों से तो ग् rainforest किना है तुम वालदाइन से भी मोभँत करता है और जिस्वे खौदा से मोभँत हो तो वो खौदा की महबत की खातिर अबादत करता है इसलिए तो इमाम अली अल्याश्वात असलाम इर्शाद फर्माते हैं क्या फर्माते हैं कि परोदिगार मैं जहन्नम के खौफ से अबादत नहीं करता मैं जन्नत की लालच में अबादत नहीं करता मैं तेरी अबादत इसलिए करता हूँ क्योंकि तू अबादत के लाइक है तू परस्टिश के लाइक है मैं क्यों तेरी अबादत करूँ तो ये मोटिवेशन तब होती जब इनसान उस महबबत की तरफ बढ़ता है उस इश्ग की तरफ बढ़ता है वो लैला मजनू और इस तरह की जितने भी करेक्टर बाद जो है वो बहराल उर्फा ने किताबों के अंदर समझाने के लिए जो बनाए आप देखें कि जब मजनू जो है वो एक शहर में जाता है और लैला का पता पूछता है अड्रेस पूछता है तो उससे कहते हैं तुम आवाजा नौक करता है तो अंदर से आवाज आती है कौन है तो वो कहता है कि मैं हूँ फिर आवाज आती है अभी तक मैं ही हो यानि अभी तक तुम्हारी मैं नहीं निकली है फिर बहुत दिनों के बाद पिर वापस आता है फिर दावाजा खटटटट आता है तो कौन कहा तुम, अशल महबत में इनिसानasoEnt को फैना कर देता याईंड क्याणि अगर मैं बाकी है, महबत नहीं या है सवार में इसा करताूं मैं वैसा करताFitूं मैं पहली सफ्मे नमाज पढदताूं मैं कम्यूनिटिग यए यह करताूं में भसा हुआ है यह मैं में बसा हुआ यह हो वक्पर जब उलिया खुदा खुदा की बारगाः pom prett जाते हैं अपने आपको भूल जाते हैं जब इनसान खुदा की बारगाः pom उसकी मुश्कल हल नहीं होती थी तंगा गया शेहर से बहर निकल गया कहीं खराबे में कहीं ऐसी उजड़ी भी जगा पर देखा एक तूटी पूटी सी जगा देखा मस्जिद है कहा चलो जो भी है मस्जिद में गया और सहीफ सज्जादिया की दौा साथवी दौा जो है गतवोस ने पढ़ना शुरू की जिसमें इमाम फर्माते है कि परवदिगार तू वो है जो सारे उग्दों को सारी गुथियों को जो भी मुश्किल में है तू सब को हल करने वाला है इमाम का कौल है जाने मौतरम खाला मासूम है लब से जब खुलता है तो बिलकुल हगीकत वैसी है कि जैसे कलाम रबानी है और जाहर है जब उस पर इनसान अमल करे तो क्या का मैं उसी गिडगडाहट में ये दौा पढ़ा था तो एक अजीब कैफियत मेरे उपर तारी हो गई और मुझे महतूस हुआ कि मेरी कोई भी मुश्किल नहीं है मुश्किल मेरी हलो गई कि जब इनसान उसकी बारगाह में जाता है उसकी हम्दोसना करता है तो अपने आप को भूल जाता है बिल्कुल ऐसे ही जैसे कोई बच्चा आए अपने मा के पास अपनी मुश्किल लेकर आए अपनी हाज़त लेकर आए कि मुझे ये चाहिए मुझे जरूरत है और वा के अपनी मांसे ये हाज़त कहने लगे और मां उसके क्या कहे बिटा कितने प्यारे लग رہے हो तुम्हारी आँखें कितनी खुब्सूरत है तुम्हारी आँखें कितनी बादाम की तरह है और बच्चा भूल जाए और मुश्किल को बजाए अपनी माँ से कहे अम्मा मुझे बदाम साहिए यानी क्या यानी गाइब हो गया खुद यानी हाज़त भूल गया मशूर वाकिया है आप सब को भी खुदा तौफीक दे मश्यद मुकद्स, इमाम रजा की जारत की बेस्दे laugh बड़ी कैफियत है ज़ले महतरम कई सालों हो गये मुझे फंधे खाकिर को भी वहा जाते है मौलाना साहब ने भी बरहार्ट सा मश्यद मुक्द्ध में गुजा रहे है मसजद उस मश्यद की ऐक अलग कहविएत है उस मश्यद में आज तक भी जो नमाज पि अदा की जाती है उसकी मानवियत दिन बतिन अज़ाफा हो रही है वो मश्यद जो है वो कैसे बनी कि वो जो जाने में जो भरल सुल्टान ता उसकी दोजा का नाम गोहरशाद था उसने जो भरल बरे हलाल तरीके और भरल शराइत और रक्त कर वूए इस मसजिद की तामीर कर वाई मसजद की तामीर में उसकी शर्त थी कि जो भी मसदूर कम करेगा वो नमाज अदा करे बावजू हो यस तरह की चीज़ें तो एक दिन वो मस्जिद को देखने आई तो हवा चली और उसका नकाब कहते हैं हट गया तो एक मजदूर जो काम कर रहा था जवान था उसकी निगाह उस पर पड़ी तो उसके उस एक ही निगाह में फर्स साइट लव जो हता है वो गरिफतार हो गया और वो बहरहाल गरीब था मजदूर था वो कहां सुल्टान की जोज़ा अब बेमार पड़ गया मां बिचारी गरीब सिती साधी सिती वो टी और उस ने कहा कि मैं जाती हूँ यथा मैं अपने बेटे चैब लिखता का रिश्ता बंगती हूँ खो गरीब भी साधी सिती उसे पता नहीं था ऐडिया जब तो गही तो उने पूझा क्यों आइ सुने जाने दिया लोगों ऩान उसने का ठीक है खुब ये तो कोई मुश्मिल काम ही नहीं था चालिस दिन तक नमाज पढ़ना मस्जिद बन रही थी ऐसाने मौतरम इसने एक बंदा उसके पीछे लगा दिया कि देखता रहे कि ये नमाज पढ़ा है कि नहीं पढ़ा नमाज पांच दिन दस दिन पीस दिन तीस दिन चालिसमा दिन जब होने लगा तो वो पैगाम लेकर आया उसका कि तुम्हें चालिस दिन से देख रहे हैं अब तुम जो चाहते थे वो हो सकता है कहा क्या हो सकता है कहा वही जो तुम जिस महबत में गरिफ़तार हो हाँ नहीं मैं तो किसी और की महब्बत में किरिफ़तार हूँ मैं तो खुदा की महब्बत में किरिफ़तार हो गया वजान यह अपनी हाज़त लेने आया और अपने आप को भूल गया और खुदा की तरफ जम हो गया खुब असल महब्बत यही है असल अमल यही है इनसान अबादत करता रहा है दिन बादत रोजे रख रहा है नमादें पढ़ा है मगर उसके अंदर तब दीजी नहीं आरी चेंजिस ही नहीं आरी इसके अंतलब के इसके अंतलब गड़बड है कही नहीं कही नहीं गई سے محبت کرتا ہے اور جس سے خدا محبت کر لے تو خدا جو ہے وہ ملائکہ اور ہر سماوات اور سکان ہر کائنات کے ذرے ذرے کو بتا دیتا ہے کہ یہ خدا کا محبوب ہے اور جس کے لیے پوری کائنات کی ہر چیز کو پتا ہو کہ یہ کائنات کا محبوب ہے یہ خدا کا محبوب ہے پتھر بھی جانتے ہوں पहाड भी जानते हों तो क्या उसकी दौा आसमानों से वापस आएगी तो हाथ उठाएगा उसकी दौा पूरी हो जाएगी है जाने मुथर मगर उसकी बाहरगा में चाना जरूरी है अमीरल मुमिनीन से बड़ा मजबूत तो कोई हस्ती नहीं है अमीरल मुमिनीन से अबादत गुजार और अब्द साले और इनसाने कामिल कोई भी नहीं है मगर पिर भी मौला काईनात आप देखें खुदा की बारगा में किस तरह गिरिया करते हैं किस तरह गिड़ गड़ाते हैं माना जाते हैं, अमीर अलमुमिन आप पढ़ते हैं, दौाए कुमेल आप पढ़ते हैं, माना जाते हैं, शाबानियां भी यह जो है, मौला काइनात पढ़ते थे, खुब आप देखें कि जितना आदमी बढ़ता चला जाता है, उतना वो खुदा की बारगाह में जुकता चला माई रमजान हमें यही एपरिशनिटी दे रहा है हम बारहाल अपने आप को खुदा के करीब करें और यह करीब तभी होगा कि जब हम प्राक्टिकली अपनी लाइफ में चेंजिस देखें यहां से जाने के बाद दिन में हमारे किरदार में तबदीली आए हम एक दूसरे के साथ हमारा बेहेवियर बेतर होना चाहिए प्रसा के दोर पर जिस आत्मी को पता है कि दुनिया में थोड़े दिन रहना है वो एक दूसरे से नाराज नहीं होता वो एक दूसरे से हसद नहीं करता वो एक दूसरे से जलन नहीं करता वैसे भी आप जानते है कि जो मुमिन है मिरातुल मुमिन है मुमिन मुमिन का क्या है आइना है मेरर है अगर मैं आपकी बुराई कर रहा हूँ तो इसका अल्ला में मैं आपकी बुराई नहीं कर रहा हूँ मैं अपनी बुराई कर रहा हूँ और मुमिन की हुर्मत कावे की हुर्मत से अफजल है जिने कावे की कितनी हुर्मत है लेकिन मुमिन की हुर्मत कावे की हुर्मत से ज़्यादा अफजल है तो मुझे कैसा होना चाहिए ये इसलिए है कि तब हम माशरा एक अच्छा बना ही तब ही सकते हैं कि जब हम एक दूसरे के साथ अच्छे होंगे एक दूसरे के साथ हमारा किरदार अच्छा होगा अगर हमें किसी की बुराई नजर आए आएब नजर आए ना कि हम उसको दूसरों को बताएं खुब ये रिवायात अहदीस अल्मा की सीदत यही कहती है किसी की इसलाह करना चाहते हो किसी से महबत करते हो दोस्त रखते हो पसंद करते हो तो लोगों के सामने उसकी बुराई का जिकर मत करो बलके तनहाई में उसके साथ उसको हमदर्दी के साथ समझाओ कि अगर ये बुराई है ये बुराई है ये चीज है ये तुम्हारा किरदार है ये जो भी है बहराले लेकिन लोगों के सामने बुराई आया करना ये खुदा ना खासता कहीं ये ना हो कि ये तौक आपके गले में तो रह जाए और वो शक्स खुदा की बारगाह में माफी मांग ले रात को जाके और क्यामत तक आपके गले में तौक या आप दूसरों के सामने उसके इस किरदार को अफशा कर दिया आप देखें खुदा कितना रहमान है सदर इसलाम का वाक्या है अभी शराब नई नई हराम होई थी एक जवान एक बरतन में शराब लेकर जा रहा है सामने से रसूल फुदा आ गए अब उस जवान ने कहा परवदिगार अगर रसूल ने पूछ लिया तो मैं क्या जवाब तो परवदिगार तू इस्जतों को बचाने वाला है तू इस्जतों को काइम करने वाला है अब ऐसे में जैसी रसूल आए रसूल ने पूछ भी लिया और इसने कहा कि इसमें शहद है अब इसने कहा कि रसूल मुझे जाने देंगे मगर इसके दिल में कहीं रसूल फुदा ये ना कह दे कि मुझे शहद चखा दो वहीं हुआ अगर रसूल फुदा ने कहा कि दिखाओ मैं भी इस शहद को देखूँ बस इसने कहा परवादिगार इस लम्हे में मेरी इज़त तेरे हाथ में है मैं तेरे महबूब के आगे रुस्वा नहीं होना चाहता अब आप देखें खुदा कितना रह्मान है खुदा ने उसको शहद में तब्दील कर दिया हबीब के सामने खुदा हबीब के सामने भी नहीं चाहता हलागे हबीब रहमतिल आलमीन है अगर हबीब के सामने भी कोई चीज आती तो तुम्हेमत करने आला है एज़ान-े-महतरम परवदिगार अपने मुमिन जो उसकी एबादत करते उसके लिए मलाइका'وں के आगे भी पड़ते डाल देता है मलाइका के आगे भी परदिगार कहता है मलाइका को भी नजर नाएं अगर मेरा बंदा कहीं गलती यसलिए तो कहते हैं कि अगर खुदा ना कास्ता आप से गलती हो जाए तो कुछ घंटों में तूबा कर लें क्योंकि उन कुछ घंटों तक खुदा मलाइका को भी नहीं दिखाता कि मेरे बंदे ने कोई कुना किया है तो हम कैसे ऐसा कर सकते हैं कि हमें किसी की बुराई नजर आ जाए कोई गलत काम करतावा नजर आ जाए और हम उसको अफशा कर दें हम उस बात को पहला दें हम खुदा की बारगाएं में क्या चवाब देंगे जाने मौत जब खुदा सत्तार अलईूब है याईनि एबों को छुपाने वाला है तो मैं कौन हूँ जो लोगों के एबों को अगर मेरे एब खुदा बता दे लोगों को मैं क्या करूँगा तो महबत का तकाजा यही है महबत बहुत सारी कम्यों को पूरा कर देती है खुदा यही है कि खुदा ही तो कहता है अगर तुम मेरे कम दिये हुए पर राजी हो जाओ तो मैं तुम्हारे कम अमल पर भी राजी हो जाओ तो अगर हम خدا میرے نقائص کو چھپا رہا ہے کیوں چھپا رہا ہے محبت کی وجہ سے خدا کہتا خب آؤ تم عبادت کرو آؤ میں تمہاری عبادت کو قبول کروں میری عبادت کیسی ہے میری عبادت میں دنیا کے خیالات ہیں میری عبادت میں کوئی کانپنا نہیں ہے میری نماز کو عیت اللہ بحجت جیسی نماز تھوڑی ہے عیت اللہ عظمہ بحجت جن کی عبادت سیرہ معصومین پر ہے آپ خود سوچیں کہ امام معصوم کیسی عبادت کرتے تھے کہ جب جو ہے وہ واقعہ ہے کہ امام سجاد علیہ السلام اللہ سجاد امام عبادت میں ہیں اور امام کی ابا جو ہے وہ ہٹ گئی تھوڑی سی نماز کے بعد راوی نے کہا مولا آپ کی ابا جو ہے وہ ہٹ گئی تھی آپ کو توجہ نہیں دیا تو امام فرماتے ہیں مگر تمہیں نہیں پتا میں کس کے سامنے حاضر تھا جو کس کے آگے حاضر تھا میں اس کے آگے اپنی طرف توجہ دوں گا تو ابھی کہتا ہے مولا پھر ہماری نمازوں کا کیا ہوگا ہماری نمازیں تو ایسی نہیں ہیں تو اسی لئے امام نے کہا کہ تم نوافل نوافل مستعبات پڑھ کر اپنی نمازوں کی کمیوں کو پورا کرو ماہ رمضان بہرحال یہ اپورچنٹی دے رہا ہے مغرب اشاہ تو ہمیں فاس فاس پڑھنی پڑتی ہے کیونکہ بہرحال پھر جو ہے وہ دوسری چیز قضا ہو جائے گی جو ہمارا شکم ہے اس کو بھی تو پورا کرنا ہوتا ہے لیکن بہرحال رات آپ کے پاس ہوتی ہے دن آپ کے پاس ہوتا ہے اور یہ دن راتیں ہیں اس لئے کہ بہرحال انسان کوشش کرے کہ تھوڑی دیر قیام لمبا کرتے سجدے تھوڑے سے لمبے کرتے دعائیں کریں کہ جو لذت اس مہینے میں ہے اجزان محترم کچھ مہینے کے بعد نہیں ملے گی وہ کہ خدا یہ نہیں کہتا کہ آپ کو عبادت نہیں دے گا مزہ نہیں مگر جو اس مہینے کے اندر آپ قیام کر سکتے ہیں خورت کر سکتے ہیں وہ اسی مہینے کے اندر ہے خب اس مہینے کے اندر آپ دیکھیں یہ جو کیفیت ہے نمازوں کی اور آپ نماز کی جو تعریف سور مومنون کے اندر ہے قرآن جو بیان کر رہا ہے کہ مومن کی نماز کیسی ہے کہ وہ ہیں جو نماز میں خاشیت رکھتے ہیں یعنی کانپتے ہیں کس کے حضور کھڑے ہوئے ہیں کس کے سامنے حاضر ہیں آپ خود تصور کریں ماذا بچے اپنی یونیورسٹی میں اپنے پرنسپل کے سامنے کھڑے ہوئے ہوں اور آپ اپنے جہاں جو آپ کے لئے کام کرتے ہیں یا آپ کے لئے کوئی ایسی پرسنیلیٹی جو بہت امپورٹنٹ ہے اس کے سامنے آپ کیسے کھڑے ہوں گے آپ ہاتھ بھی نہیں ہلاتے آپ یونیور بھی نہیں کرتے خارج بھی نہیں کرتے آپ بڑے عدب سے کیونکہ ایٹیگیٹ کے خلاف ہے انسان جو ہے وہ کسی کے سامنے کھڑا ہو لیکن ہم خدا کے سامنے آپ سوچیں کیسے کھڑے ہوئے ہیں وہ جو کائنات کا مالک ہے وہ جو مالک یومدین ہے اس کے آگے ہمیں کتنا کانپنا چاہیے حصولاً لیکن ظاہر ہے میں اپنے آپ کو کہوں گا یقیناً آپ کی نماز میرے سے بہتر ہے میں دنیا میں فسا ہوا ہوں میں اللہ و اکبر کرتا ہوں سارے خیالات میرا دل ابھی تک خدا کی طرف نہیں ہوتا ہے کیونکہ اس دل کو خالی کرنا پڑتا ہے دنیا سے میں اپنے دل میں دنیا کی چیزوں کو لے کر ٹیل رہا ہوں محبتوں کو دنیا کی چیزوں کو دنیا کے معاملات نے مجھے پریشان کیا ہوا ہے کام میں بزنس نے رشتوں نے چیزوں نے خام خواہ مجھے تو یہ ساری چیزیں کیا ہی ہیں کہ ایکسٹرا ہیں بسکلی ہے ایکچول کیا ہے اگر مجھے پریشان ہونا ہے تو مجھے آخرت کے لیے پریشان ہونا چاہیے خدا کہتا ہے کہ میں نے دنیا میں تمہارے رزق کا وعدہ کیا آپ دعاوں بھی پڑھیں آپ صحیفے سے جادیاں پڑھیں آپ جو ہے وہ دعا ابو حمزہ کے اندر بھی خدا کہتا ہے کہ میں اگر تمہیں رزق دے رہا ہوں تو کوئی تم سے رزق چھین نہیں سکتا حدیثِ گتسی ہے کہ اے بنی آدم اگر تم نے وہ کیا جو میری چاہت ہے تو میں تمہیں وہ دوں گا جو تمہاری چاہت ہے لیکن اگر تم نے وہ نہیں کیا جو میری چاہت ہے تو پڑھ دنیا میں تم مارے مارے پھرو میں تمہیں وہ کچھ نہیں دوں گا جو تمہاری چاہت ہے دنیا میں خدا نے رزق کا وعدہ کیا ہے लेकिन हमारी सारी परेशानी हो सीकिए और खुदा ने आखरत का वादा तो हम आखरत की तरफ कितने अज़दाने तो मौत वज़ज़ हैं कितने हमारी तवज़ज़ है आप देखें कि दुनिया के अंदर परेशानी है खुदा उस आलम से भी देता है علماء के वाकियात हैं आपने जो है वो जाम साधात महराज उसाधा जो किताब है महराज उसाधा जाम साधा का तर्जम और खुलासा है और मुला मेहदी नाराकी जो हैं वो वालिद है मुला एमद नाराकी के उन्होंने उस किताब को एक्शुल लिखा था वो कहते हैं कि जब मैं नजफ ऐश्रफ में था तो इतनी मुश्किलात थी कि खाने को कुछ नहीं था और फाका था यानि कुछ भी नहीं था बच्चे बूके हैं तो बहराल रिवायत थी कोई कि जाएं कबरिस्तान में जाके दौा करें तो मुश्किल हल हो जाती है अगै गबरिस्तान में बहराल दौा की तो उनोंने देखा कि एक ख़च्चर के उपर जनाज़ा आ रहा है जनवर के उपर और आगे आगे उस्ताद चल रहे हैं और कुछ लोग जनाज़े को उस ने देखा मेरे उस्ताद है तो एक दम उस्ताद के बास गया, सेलाम किया, उस्ताद ने जवाब नहीं दिया, तो इसने पीछे जो लोग थे उन से बोचा कि उस्ताद जवाब क्यों नहीं दे रहे, तो कहा कि ये तुम्हारे उस्ताद नहीं है, तो कहा फिर ताही जी तुम्हें नदर आ रहा है, ये वो पूशनी आ रही है, जब वहाँ जाकर देखा तो सरसबसबाग है, ऐसे कलर्स हैं, जो जिन्दगी में देखे नहीं थे, ऐसे फूल है जिनको कभी देखा ही नहीं जिन्दगी में, और एक शक्स जो है वो तक्त पे बैठा हुआ है, उसके बाज गए, कहा ही सब का है, कहा ही सलाम में लाया जाता है तो कहा वो जो मेरे जनाजे को पकड़के ला रहे थे वो तुम्हारे जनने वाले नहीं थे वो मलाइका थे और वो मुझे मेरी रूख को यहां ले कर आए तो खुब यह सब है तो कहा इन्हों ने कहा अच्छा मैं गुम फिर सकता हूँ, कहां गुमों फिरो गुमने फिरने लगे, तो अचानक से आला में वर्जख है तो देखा माबाब नजर आए, माबाब को देखा अब दिल में परेशानी थी, ऑलाद की, बुक की, सब बूल गए माबाब को देखा, खुश हो गए, उनकी रूख को देखा, खुश हो गए जैसी माबाब ने बूचा, और तुम्हारे बच्चे कैसे हैं जैसी बच्चों का सवाल आया, वो दर्द फिर दुवारा, कि वो तो बुके हैं तो कहा जाओ, फलानी जगा चावल पड़े हैं, उठा के ले जाओ, कहा कितने हैं, कहा जितने लेके जा सकते हो, ले जाओ, अबाद ही, उस पे उन्होंने चावल डाले, और अचानक से उसकी खिर्की की तरफ गए, और फिर देखा कि वादियों सलाम मिखड़े हुए, चावल जायर इस आलम से तो आई नहीं थे, दूसरे आलम से आये थे, लेकि भाराल क्या करते हैं, मौलाना भी मजबूर हो गए, बीवी को राज बता दिया, इसलिए बीवी को राज सारे नह बताईए, बीवी को राज बताया, चावल खतम हो गए, पिर चावल दुबारा नहीं है। अज़ाने मौतरम। भारहाल खुदा राजिक है। खुदा ऐसा राजिक है कि आपको कहीं से भी दे सकता है। लेकिन खुदा ने किया। वो खुद हमने लेके जाना है। वो खुद हमने अपने आमाल को यहां से लेके जाना है। छोटी छोटी चीज पुरान कह र बिराबर भी की, तो मैं कryामत में तुम्हें दिखाऊँगा, और अगर बुराईी भी तुमने जर्रा बराबर की, टो वो भी मैं तुमें तिकाऊँगा इस अन्हेक, इससे पहले क्छ़दा उन बुराइयों को दित्खाए इनसान को चाहए अपनी زिंदेगी कम है ये माईना खुदा की बारगाह में गिर्गड़ाने कम है ये अप्शन फिर नहीं है बहुत ची बात है वहला आप यहां आते हैं और मिलकर सारा नमाज पढ़ते हैं अफ्तार करते हैं ये खुद बहुत बड़ी नहमत है जाने बहुत आज कल के दोर में लोगों के परस ट का शुक्त करें और इसको और बहतर करें ताके आने वाली नसले इस दर्स से जुड़ी रहे और ये हमारी जबयादारी है तोंकि हम जिस इमाम का इंतजार कर रहे हैं वो खकीकतां हमारा इंतजार कर रहा है हम अच्छे होंगे तो इंशाललह हम सब community मिलकर अपने इमाम की ख तु बाख़बर है हमारी हर एक ख़बर से तु हर चीज सुनता है तुस्टे बहतर सुनने वाला कोई नही बरवड़गार। पर्वड़गार उन्रिसके हलाल अता फर्माथ जो बरसर रोस्टे बरस्गार रिस्टे तरक्षी और कुशाद्की अता पर्माथ परवदिगार हाजरीन में भी सुनने वालों में भी और यकीनन कई लोगों ने कहा भी है कि जो लोग मरीज हैं परवदिगार उन्हें जल से जल शिफाय कामला और आजला अता परमा हमारे के गाले मेदीन दोस मौलाना हैदर आपड़ी पाकिस्तान में हाट अटेक की वज़े से मरीज हैं परवदिगार उन्हें जल से जल शिफाय कामला और आजला अता परमा जो बेगुना दुनिया में असीर हैं परवदिगार तुझे वास्ता असीरान कूफा और शाम का उन्हें जल्द जल्द रहाय अता परमा परवदिगार हमें इस महीने में कुरान की तिलावत दौाओं की तिलावत और नवाफिल को अदा करने की तौफिक अता परमा हमें इस महीने में जो है वो लोगों को अफ़तार करने की अफ़तार की तरफ बलाने की तौफीग अता पर्मा परदिगार हमें इस महीने में लैलत अल्गदर को दर्क करने की तौफीग अता पर्मा मुसल्मान जहां भी हैं उनकी जान माल इज़त अबरू की वासित पर्मा इ शबाब आप शबाद सालवात बें मुहम्मद वालवा